katrina kaif की शादी की खबरें बड़ी स्ट्रांग आ रही है। इसी बीच katrina kaif के पास्ट की अगर बात करें तो कई बड़े एक्टर्स से कटरीना का रिलेशनशिप रह चुका है, जिसमें एक नाम इंडस्ट्री के प्ले बॉय Ranbir Kapoor का भी आता है। Ranbir Kapoor जिस वक्त दीपिका के साथ रिलेशनशिप में थे तभी कटरीना से उनका बोलचाल ज्यादा बढ़ने लगा और एक टाइम ऐसा आया जब रणबीर ने दीपिका को छोड़ा और वो कटरीना को डेट करने लग गए। Ajab Prem Ki Ghazab Kahani जब फिल्म की शूटिंग में काम कर रहे थे तभी ये दोनों एक दूसरे के बेहद क्लोज आए। इनके नजदीक आने की तो कई कहानियां हैं कि कैसे फिल्म के सेट पर दोनों एक साथ टाइम स्पेंड किया करते थे। दोनों इबीजा हॉलिडे के लिए गए थे जहां पर कटरीना की bikini पिक्चर्स सामने आई थी। दोनों जब बांद्रा में एक ही घर में शिफ्ट हुए थे तो बालकनी में स्मूच करते हुए भी देखे गए थे। लेकिन आखिर ये दोनों अलग क्यों हुए वो मैं आपको बताऊंगी। वैसे कटरीना और रणबीर दोनों ने ही BreakUp को लेकर कुछ कहा नहीं, लेकिन हाँ, BreakUp को लेकर इंडस्ट्री में कई सारी कहानियां आती है। कटरीना को Ranbir Kapoor बेहद पसंद करते थे और Ranbir Kapoor को कटरीना के साथ टाइम स्पेंड करना भी अच्छा लगता था। ना सिर्फ कटरीना एक अच्छी एक्ट्रेस थी बल्कि इंसान भी बहुत अच्छी लगी रणबीर को। लेकिन रणबीर की फैमिली ने कटरीना और रणबीर का रिश्ता कभी अप्रूव ही नहीं किया। जहां एक तरफ रणबीर की दूसरी गर्लफ्रेंड्स के साथ हमेशा Neetu Singh और ऋषि कपूर साहब कॉर्डियल रहे, वहीं कटरीना के साथ रिश्ते इतने अच्छे नहीं थे। और रणबीर ने लंबे समय तक कटरीना को फैमिली में सेट करने की कोशिश की, लेकिन फैमिली मेंबर्स ने कटरीना को कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया। इनफैक्ट एक इंस्टेंस तो ऐसा बताया जाता है कि कपूर फैमिली की एक क्रिसमस पार्टी होती है। फैमिली का इंसान कोई भी कहीं भी होगा वो इस पार्टी को अटेंड करेगा। साल में एक बार ये लोग क्रिसमस पार्टी पर मिलते हैं और ग्रैंड पार्टी होती है। इस पार्टी में Ranbir Kapoor एक बार कटरीना को भी लेकर आए थे। Ranbir Kapoor ने किसी को बताया भी नहीं था कि कटरीना आने वाली है, लेकिन एज अ फैमिली मेंबर उस दिन Ranbir Kapoor ने कटरीना को फैमिली में एंट्री दिलवा दी थी। कहा जाता है कि उस दिन जहां रणबीर ने अपनी मनमानी की, वहीं मां Neetu Singh भी मनमानी कर कर बैठ गई और वो इस पार्टी में आई ही नहीं, क्योंकि रणबीर कटरीना को इस पार्टी में लाए थे। उस दिन रणबीर को अपने पेरेंट्स की तरफ से एक मैसेज तो मिल ही गया था कि पेरेंट्स ने कटरीना को एक्सेप्ट नहीं किया है, बट रणबीर हर एक कोशिश करते रहे कटरीना को फैमिली में सेट करने के लिए। कटरीना के साथ ना सिर्फ वो लिव इन में रहने लगे, बल्कि कपूर फैमिली का एक फैमिली व्हाट्सएप चैट ग्रुप है, उसमें भी उन्होंने कटरीना को ऐड करवाया। कहा जाता है कि Ranbir Kapoor की जो बुआ है रितु कपूर, वो इस व्हाट्सएप चैट ग्रुप की एडमिन है और इसमें पूरी कपूर फैमिली का हर एक मेंबर है, चाहे करिश्मा हो चाहे करीना हो। अचानक से एक दिन यूं होता है कि कटरीना को इस फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप से निकाल दिया जाता है और इसके बाद ऋषि कपूर इस फैमिली ग्रुप में ऐड होते हैं, जो पहले कटरीना के होते हुए इस ग्रुप का हिस्सा नहीं थे। तो कहीं ना कहीं ये एक और सिग्नल पिता की तरफ से मिल गया कि कटरीना होगी तो हम नहीं आएंगे और कटरीना नहीं होगी तो हम आएंगे। तो जब फैमिली में इस तरह की प्रॉब्लम्स आने लगी तो रणबीर हार गए। एक टाइम के बाद रणबीर को कटरीना से रिश्ता तोड़ना ही पड़ा और रणबीर के लिए जहां तक कहा जाता है दिल फेंक भी बहुत है, इसीलिए उनका मन बहुत जल्दी किसी और में लग जाता है। तो कटरीना से मूव ऑन होने में उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगा। वहीं अगर बात करें कटरीना की तो उसके बाद कई सारे को एक्टर्स के साथ उनके नाम जुड़े, लेकिन अब विकी कौशल के साथ उनके मैरिज की खबरें आ रही है। लेकिन कटरीना चुप्पी साधे हुए है क्योंकि पहले भी वो रिलेशनशिप्स में बहुत कुछ खो चुकी है। इसीलिए कहा जा रहा है कि इस बार कटरीना खोना नहीं चाहती है। एक बार विकी कौशल उनके हो गए तो फिर दुनिया के सामने सब कुछ है ही।